मसला इस सीट का एक राजनीतिक परिवार से जुड़ा है और ये विधानसभा है भगवानपुर। कौन भाग्य विधाता होगा उस पर भी चर्चा करेंगे और भगवानपुर के मुद्दों का भी जिक्र करेंगे। भगवानपुर में चर्चा तो यह है कि लड़ाई देवर और भाभी के बीच ही होगी।
भगवानपुर विधानसभा में आज तक विधायक जी ने कोई भी मुद्दा भगवानपुर की जनता के लिए नहीं उठाया।
मुद्दा क्या है भगवानपुर में आपने किया क्या है?
भगवानपुर में हमने चैन और अमन रखा है। बात नहीं, डेढ़ साल किसने चलाया?
काहे के विधायक है जो दूसरा चला रहा है, आज भी दूसरे चला रहे हैं।
तो हमने कराया यूजलेस, आप कुछ ना कराओ तो सब कुछ।
तो KISSA KURSI में आपका स्वागत है। आज बात होगी एक और नई विधानसभा सीट की और यह विधानसभा है भगवानपुर। भगवानपुर विधानसभा सीट का अगर हम जिक्र करें तो यह बेहद दिलचस्प सीट है। इस सीट का इतिहास अपने आप में दिलचस्प है। अगर बात इस सीट के इतिहास की करें तो यह ना कांग्रेस, ना बीजेपी, ना बीएसपी। दरअसल मसला इस सीट का एक राजनीतिक परिवार से जुड़ा है और उस परिवार का अपना एक अस्तित्व है और अपना एक चेहरा। और ऐसे में इस बार भी चेहरे के इर्द गिर्द क्या यह लड़ाई होगी या फिर इस बार बीजेपी के भीतर कुछ नया होगा या फिर आम आदमी पार्टी इस बार सबके अरमान पर झाड़ू फेरेगी। अभी बहुत कुछ पिक्चर बाकी है भगवानपुर की और आज जनता एक बार फिर से हमारे बीच में होगी। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है। और साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि आज भगवानपुर की इस जंग में हमारे साथ जो चेहरे मौजूद हैं उनसे आपको रूबरू करवा देते हैं। सबसे पहले तालियों से स्वागत करिए सुबोध राकेश, जो कि इस वक्त इस सीट के चेहरे हैं और खास तौर पर बात अगर पार्टी की करें तो पार्टी से हटकर इनकी एक अलग पहचान है। साथ ही साथ मेरे साथ मास्टर सत्यपाल हैं जो बीजेपी से पार्टी का पक्ष रखेंगे। साथ ही साथ मेरे साथ इस वक्त प्रेम सिंह हैं जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं आम आदमी पार्टी से। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही हमारे साथ इस वक्त राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर राजेश सैनी साहब भी मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले इस सीट की हम शुरुआत करेंगे तो इस बार भगवानपुर का कौन भाग्य विधाता होगा उस पर भी चर्चा करेंगे और भगवानपुर के मुद्दों का भी जिक्र करेंगे। सबसे पहले सुबोध राकेश, मैं आपसे शुरुआत करना चाहूंगा। भगवानपुर पक्का फाइनल?
पक्का फाइनल, फाइनल एकदम done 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 done
Done done done done
done done done done.
अच्छा, इस सीट पर तमाम तरह के कयास हैं और यह माना जाता है इस सीट पर एक परिवार का कब्जा रहा पारिवारिक रूप से। इस बार सुबोध राकेश की क्या तैयारी है?
देखिए, सबसे पहले तो आपके माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ, ये राजनीतिक व्यवस्था है, ये ऐसे कब्जाए नहीं जाती है। बहुत कुछ करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, जनता का काम करना पड़ता है, सर्व समाज का सम्मान करना पड़ता है। और यही व्यवस्था के साथ मेरा ये परिवार काफी समय से यहाँ पर राजनीतिक व्यवस्था में हैं। तो निश्चित रूप से हमारा लक्ष्य यह है कि भगवानपुर विधानसभा विकास के माध्यम से आगे बढ़े। पिछले साढ़े छह साल से यहाँ व्यवस्था पूरी तरह से खराब हो चुकी है। माननीय मंत्री स्वर्गीय सुरेंद्र राकेश जी के जाने के बाद ये क्षेत्र विकास के माध्यम से पूरी तरह से फैल हो गया है, व्यवस्था पिछड़ गई है। प्रयास हमारा यह है कि आने वाले समय में इस व्यवस्था को सुधारा जाए। यहाँ पर एक व्यवस्था मजबूती के साथ 2022 में आए और निश्चित रूप से एक मजबूत व्यक्ति यहाँ पर विधायक बने, जिससे कि इस क्षेत्र में काम हो, सम्मान हो। इस क्षेत्र का जो विकास माननीय मंत्री जी के जाने के बाद रुक गया था, ठहर गया था, वो आगे बढ़े, ये मेरा प्रयास है।
प्रयास आपका यही है, लेकिन लोगों के बीच में चर्चा यह है कि सुबोध राकेश कहाँ जाने वाले हैं। सुबोध राकेश क्या बीजेपी में ही रहेंगे या फिर एक नया रास्ता अख्तियार कर लेंगे अगर टिकट नहीं मिला? क्योंकि लड़ाई तो देवर और भाभी के बीच की है ना।
देखिए, जहां तक मैं समझता हूं, मैं अपनी मेहनत के आधार पर कहना चाहता हूं कि टिकट की लड़ाई मैं किसी पार्टी में नहीं लड़ता हूं। ये मेरी मेहनत है और मेरे सम्मानित जनता का मेरे साथ प्यार है और पार्टी की व्यवस्था की बात है, ये आने वाला भविष्य तय करेगा कि कौन।
लेकिन भगवानपुर में चर्चा तो यह है कि लड़ाई देवर और भाभी के बीच की होगी। है क्या ऐसा?
देखिए, ये तो जनता तय करेगी कि किसके बीच में लड़ाई हो,
जनता तय करेगी या पार्टी तय करेगी?
ये तो जनता का व्यवस्था है।
पार्टी नहीं तय करेगी।
लड़ाई किसके बीच में होनी है तो जनता तय करेगी कि वोट किसको लोग करेंगे, जिसको ज्यादा वोट पड़ेगा वो लड़ाई में आएगा।
तो मैं उसकी कंफ्यूजन की भी बात करूंगा। आखिर क्या ये कंफ्यूजन क्यों क्रिएट हो रही है कि सुबोध राकेश जो है वो बीजेपी से लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे? लेकिन सत्यपाल जी, आपकी क्या तैयारी है? भगवानपुर कमल खिलेगा या फिर मुरझा जाएगा?
देखिए, इस बार निश्चित तौर पर 2022 का जो चुनाव होने वाला है, विधानसभा भगवानपुर में कमल खिलेगा, निश्चित तौर पर कमल खिलेगा। क्योंकि यहाँ से 2015 से श्रीमती ममता राकेश निरंतर एमएलए कांग्रेस से रही हैं और उनकी विफलताओं का जो कोरा चिट्ठा है वो पब्लिक के सामने है। तो इस बार पब्लिक तैयार बैठी है कि भारतीय जनता पार्टी का यहाँ प्रत्याशी कोई भी हो।
क्या तैयारी है आपकी भगवानपुर में? चुनाव लड़ भी रहे हैं या सीरियस हैं कि नहीं?
देखिए, पहली बात तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल का। मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो है, जैसी आपने भी बात कही है कि यहाँ जो है पाँच साल बीजेपी और पाँच साल कांग्रेस, लेकिन क्या विकास हुआ वो जनता के सामने है। जब कांग्रेस का राज था तो बीजेपी जो है महंगाई के ऊपर बड़े हा हुल्ला करती थी, हाय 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 हाय, लेकिन अब जो है कांग्रेस बिल्कुल नहीं बोल रही।
लेकिन राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में आपको क्या लगता है कि भगवानपुर की विधानसभा सीट जो है इस बार क्या कुछ समीकरण दिखाई दे रहे हैं आपको?
देखिए, भगवानपुर की विधानसभा सीट काफी लंबे समय से देखा जा रहा है कि एक ही परिवार का उस पर एक दबाव बना हुआ है या एक ही परिवार का कब्जा समझिए। कब्जा होने के भी कई कारण है कि कोई और आदमी इतना प्रोफेशनल नहीं हो पा रहा है जितना ये लोग होते हैं। ये हंड्रेड परसेंट प्रोफेशनल पॉलिटिशियन है और कोई लोग यहाँ इस तरह नहीं आ पाते हैं। आते भी हैं तो कोई बाहरी प्रत्याशी होता है, कोई कहीं और से आके लड़ता है। तो स्थानीय जनता को काम जो पड़ते हैं वो लोकल आदमी से पड़ते हैं, चाहे वो सुरेंद्र राकेश रहे हो, चाहे अभी ममता राकेश रही हो, चाहे सुबोध राकेश रहे हो। लेकिन अब की बार मुझे जहां तक लग रहा है तिलक जी सब ये लग रहा है कि अब की बार यहाँ मुकाबला बड़ा ही दिलचस्प होगा और कहीं ना कहीं मुझे त्रिकोणीय संघर्ष के आसार नजर आ रहे हैं।
कौन कौन से मुद्दे हैं, किस आधार पर वोट देंगे भगवानपुर की जनता?
भगवानपुर की जनता इस आधार पर वोट देगी जब तक स्वर्गीय सुरेंद्र राकेश जी का निधन हुआ, भगवानपुर विधानसभा में आज तक विधायक जी ने कोई भी मुद्दा भगवानपुर की जनता के लिए नहीं उठाया।
भगवानपुर के लिए कोई मुद्दा नहीं उठाया,
कोई मुद्दा आज तक नहीं उठाया। मेडिकल कॉलेज का मामला हो, कन्या इंटर डिग्री कॉलेज का मामला हो, कोई बड़े पुल का मामला हो, कोई नदी नाले का मामला हो, कोई भी मुद्दा साढ़े सात सालों में आज तक विधायक जी ने यहाँ नहीं उठाया।
यानी भगवानपुर का विधानसभा के भीतर कोई मुद्दा नहीं उठा, आप ये कह रहे हैं। तो फिर इसमें जिम्मेदार तो बीजेपी भी हुई, बीजेपी ने भी अगर विकास नहीं किया तो।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी इसमें कोई जिम्मेदार नहीं, चूंकि जनप्रतिनिधि जिसे जनता ने भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी यहाँ से हारी थी 2017 में और 2012 में भारतीय जनता पार्टी यहाँ से हारी थी, लेकिन जनता ने विश्वास दिखाया यहाँ पे कांग्रेस की विधायिका ममता राकेश जी पर और उन्होंने यहाँ कोई विकास नहीं किया है।
राजनीतिक विश्लेषक हो सकता है कहीं से बायस्ड हो, लेकिन
अच्छा, बायस हैं आप, वो कह रहे हैं कहीं से बायस हैं आप, आप बायस हैं इसलिए जो है ये राजनीतिक टिप्पणी जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं।
वो उनका अधिकार है, वो कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन सच्चाई जो होती है वो कड़वी लगती है। वो
सच्चाई क्या है फिर?
सच्चाई ये है कि वो मैंने बताया है कि आम आदमी पार्टी पहले से बढ़त बना रही है, लेकिन वो कितनी बना रही है तो भविष्य बताएगा।
मोहन शर्मा है मेरा नाम है सर। सर हमारे मंत्री जब से गए हैं उसके बाद कोई विकास नहीं हुआ। 28 करोड़ हमारी निधि आती है विधानसभा की, एक भी पैसा विधायक ने यहाँ पे नहीं लगाया। और सर हमारे तिरानवे लाख रुपए खेल स्टेडियम बनना था, वो भी विधायक ने आज तक नहीं पूरा कर पाई हमारे यहाँ पर। और सर हमारा ये कहना है, सुबोध राकेश जी जो पार्टी जाएंगे भगवानपुर क्षेत्र की जनता उनके साथ खड़ी है और कंधे कंधे मिलाकर उनके साथ चली है।
आप भावुक हो रहे हैं, यहाँ आइए पहले, यहाँ यहाँ भावुक किस बात पे हो रहे हैं आप बताइए।
नहीं नहीं भाऊ, भाऊ कुछ नहीं सर, हम सुबोध राकेश के साथ हैं और दिल कंधे से कंधा मिलाकर उनके साथ खड़े हैं हम।
नहीं, आप ये कह रहे हैं कि उनको यहाँ टिकट, टिकट मिले या ना मिले, आप वो जहां जाएंगे वहीं, वहीं पे आएंगे।
टिकट मिले या ना मिले, हम उनके कंधे कंधा मिलाकर साथ खड़े हैं और हम उनके साथ जिता के रहेंगे उनको।
अच्छा, एक, एक बात, एक कंफ्यूजन यहाँ अभी भाई साहब, ओके जिंदाबाद के नारे लगा लेंगे, अभी बैठिए आप, बैठिए, मैं आपके पास आता हूं। लेकिन यहाँ मसला यही है कि राजनीतिक लड़ाई क्या वाकई में एक चेहरे के इर्द गिर्द है और क्या वाकई देवर भाभी के बीच ही ये राजनीतिक लड़ाई लड़ी जाएगी? अब मैं एक सबसे महत्वपूर्ण सवाल पूछ रहा हूं और इस मंच के जरिए एक संदेश भी जाएगा और वो सवाल का जवाब मैं चाहूंगा सुबोध राकेश खड़े होकर देंगे। सुबोध राकेश, यहां आपके अपने समर्थक भी हैं, आपने मेहनत भी की, एक राजनीतिक विरासत के रूप में आपको भी देखा गया कि भाई के बाद कौन। अब मेरा सवाल यह है, जो यहां जनता के बीच में सवाल था, मैं उसी सवाल को उठा रहा हूं और इस सवाल को सब लोग ध्यान से सुनिएगा। अगर मगर किंतु परंतु सुबोध राकेश चुनाव लड़ेंगे, यस और नो?
चुनाव लड़ेंगे, हंड्रेड वन परसेंट लड़ेंगे। इस क्षेत्र की जनता चाहती है कि इस क्षेत्र के सिस्टम को सुधारा जाए, उसके लिए सुबोध राकेश के साथ इस क्षेत्र के सर्व समाज के लोग हैं।
फिर मैं पूछ रहा हूं, अगर मगर किंतु परंतु
अगर मगर किंतु परंतु कुछ नहीं, हंड्रेड परसेंट चुनाव लड़ा जाएगा,
चुनाव लड़ा जाएगा, टिकट मिले या ना मिले?
हंड्रेड परसेंट लड़ा जाएगा और टिकट भी मिलेगा।
अब मैं आपसे समझना चाह रहा हूं कि भगवानपुर के अगर मैं मुद्दों की बात करूं तो कौन सा ऐसा मुद्दा है जो सबसे ज्यादा हावी होने वाला है भगवानपुर का?
भगवानपुर के मुद्दे कई हैं। भगवानपुर की जनता को लंबे समय से नजरअंदाज किया जा रहा है। ममता जी है, ममता जी विधायक बनी है, उनके पति यहाँ मिनिस्टर थे, तब तो विकास हुआ था। उसके बाद वो कहती है मेरी चल नहीं रही है, बात उनकी भी वाजिब है, चल नहीं रही। लेकिन जब वो उपचुनाव लड़ी थी, ढाई साल सरकार उन्हीं की रही थी।
अच्छा, ये चल क्यों नहीं पाई? ये सब कहते हैं कि चल नहीं पाई, विधायक जी की चल नहीं पाई। नहीं तो मैं वही एक बात जानना चाह रहा था, ये भाभी जी की चल क्यों नहीं पाई?
देखिए, खड़ा होकर बात कर लेते हैं। पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं, चल उसकी पाती है जो चलाना जानता हो, जो चलाना ही नहीं जानता है तो वो चलेगी कैसे?
अच्छा
आपका ये कार्यक्रम हो रहा है आपके कार्यक्रम की सूचना माननीय विधायक जी को है और आज से नहीं कई दिनों से है कि आपका ये कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित होने वाला है।
जी,
यहाँ पर ये जनता का खुला दरबार है। हम पूछना चाहते हैं कि यहाँ पर क्यों हाजिर नहीं हुई है, क्योंकि उनके पास कोई जवाब ही नहीं है।
अच्छा, तो मुझे मुझे
वो, वो अपने आप को सिस्टम में लाने के लिए जनता के सामने जवाब देने के लायक ही नहीं है। वो आके बात करें, हम आके डिबेट में बैठे हैं और यहाँ पर जनता करेगी, जनता बात करेगी, जनता बताएगी, तरफ कुछ नहीं होता है। विधायक विधायक अपना जवाब आकर दे, आकर बात करें।
आप आप बताइए ना, सबसे बड़ा सबसे बड़ा विधान विधान
जवाब देने लायक नहीं है, जवाब देने लायक नहीं है, अपने आप को साबित करने वाले लायक नहीं है। व्यवस्था इतनी खराब है कि पूरा तरह सिस्टम खराब है, कहीं विकास नहीं हुआ है, पूरी तरह विकास फैल है, कहीं विकास का नाम नहीं है। पूरे क्षेत्र में आप घूम कर देखिए, कहीं पर विधायक निधि के बोर्ड आपको नहीं मिलेंगे, कहीं पर इस क्षेत्र की विधायक के द्वारा काम किए आपको नहीं मिलेंगे। बातें बातें बनाने से काम नहीं चलेगा, काम जनता का धरातल पे करने से चलेगा। जनता का धरातल पे काम करो।
नहीं, कौन सा ऐसा मुद्दा है भगवानपुर का? मुद्दा तो बताइए, कौन सा सबसे बड़ा
मुद्दा विकास का है, सबसे बड़ा मुद्दा विकास का है। आप पूरी भगवानपुर विधानसभा का भ्रमण कीजिए, दावे के साथ कहना चाहता हूं कि जितनी निधि मिली है वो भी गायब है, कहीं निधि भी धरातल पर नहीं है और पूरी का पूरी तरह कहीं दिखाई नहीं देगी।
अच्छा, विधायक निधि खर्च नहीं हो रही
अगर खर्च होती तो आपको बोर्ड दिखाई देते, कहीं पर काम दिखाई देता। कितने बोर्ड इस भगवानपुर विधानसभा में इस क्षेत्र के सम्मानित विधायक के हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये जनता देख रही है और ये जनता 2022 में जवाब भी देगी।
ओके, ममता राकेश तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन उनके चेहरे यहाँ पर आ गए। अभिषेक राकेश, अभिषेक राकेश जो है वो खुद ममता जी के जो है सुपुत्र हैं। तो आपसे जानना चाहेंगे अभिषेक, ये कह रहे हैं कि विधायक निधि तक खर्च नहीं हुई, विधायक सवाल तक नहीं उठा पाते विधानसभा में, क्या ये सच है?
जाकर सीडीओ ऑफिस में जाके नेताजी को शायद पता नहीं है, पता करे पहले तो विधायक निधि 28 करोड़ बताते हैं और जनता के बीच में अगर बरगलाने का काम करेंगे, सात साल गिनवाते हैं विधायक जी के, डेढ़ साल किसने भगवानपुर में विधायक जी को चलाने का प्रयास किया सब अच्छी तरह जानते हैं।
किसने किया?
सबको पता है, सबको पता है, ये सब खड़े हैं, पूछ लो एक एक, एक, एक व्यक्ति से। पांच साल हमें मिले, पांच साल हम जनता में रहे, डेढ़ साल हमें टॉर्चर करा गया, उसके बाद हम अलग हुए, उसके बाद सारा मामला हुआ और राजनीतिक रूप से हमने अपनी रास्ते बदले। पांच साल का हिसाब विधायक
नहीं, मुद्दा क्या है भगवानपुर में आपने किया क्या, ये जनता पूछ रहा है।
भगवानपुर में क्या किया है? भगवानपुर में हमने चैन और अमन रखा है। दूसरी चीज, शांति रखिए पहले आप, पहले मुझे जवाब देने, आप जब बोल रहे थे तो मैं बोलने दे रहा था, शांति रखिए आप, बिल्कुल बिल्कुल शांति रखिए आप, बोलने दीजिए मुझे पहले। मेरा कहना यह है, पौने चार करोड़ रुपए हमारी निधि है, कॉपी पेन उठाइए और हिसाब लिखना शुरू कीजिए आप। अट्ठाईस करोड़ बताई थी मीडिया की एक बाइट में नेताजी ने, पूरा जोड़ लीजिए हिसाब किताब, अगर पौने चार के हिसाब से जोड़े पांच साल में आपको खुद पता लग जाएगा। सात नहीं, डेढ़ साल किसने चलाया, किसने चलाया? ममता राकेश
डेढ़ साल किसने चलाया? डेढ़ साल की बात कर रहे हैं।
देखिए, विधायक कौन था यहाँ 2015 में? विधायक यहाँ पर कौन बना? चलाए से क्या होता है? काहे के विधायक है जो दूसरा चला रहा है? आज भी दूसरे चला रहे हैं। अगर
क्या क्या यही था, यही मसला है कि इन्होंने,
कहता, हमें उम्मीद ये थी कि जो गुरु बताते हैं मंत्री जी को अपना, वो शायद परिवार के साथ ऐसा नहीं करेंगे, उनके बच्चों के साथ ऐसा नहीं करेंगे। गुरु बताते हैं। एक एकलव्य था, चुप हो जाइए एक सेकंड नेताजी, बात रखने दीजिए, चुप हो जाइए नेताजी, बता रहा हूं मैं, अपनी बात रखने दीजिए मुझे पहले। जो एक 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 एकलव्य था, उसने अपना अंगूठा काटकर जमीन में कदमों में रख दिया था। और एक आज के हैं लक्ष्मण जी, जो देखिए कि गुरु के जाते ही डेढ़ साल सब्र नहीं हुआ कि कुर्सी के सपने दिन रात आने लगे और दिन रात वो कुर्सी देख रहे हैं। मैं आपको बताना चाहूँ, पूरे पूरे के पूरे अब वो लाने वाला वो है, हम नहीं ना आप ना मैं, वो लाएगा ऊपर वाला। जिस भगवानपुर का मुद्दा यह है, भगवानपुर में स्वर्गीय सुरेंद्र राकेश जी के, मैं दावे के साथ कहता हूं नेताजी आपके सामने है, पूछिए, एक बाइट दिखा दीजिए मुझे, अखबारों में आते हैं।
तो भगवानपुर में मुद्दा यही है क्या?
पांच साल सरकार में बैठे ये मंत्री जी के एक सपने को लेकर मुख्यमंत्री के साथ रोज व्हाट्सएप पे फोटो डलाते हैं। यही वो प्रांगण है जहां पर मुख्यमंत्री आए, यही वो प्रांगण है जहां पर बड़ी बड़ी घोषणाएं करके गए। क्या पूछा गया? नेताजी ने उठाया मंत्री जी का तहसील भवन का मुद्दा? नेताजी ने उठाया क्या?
आपने आपने उठाया तहसील भवन का मुद्दा।
सुनिए सुनिए
मैं आ रहा हूं एक सेकंड अभिषेक, आप
सुनिए सुनिए सुनिए, ऐसा है, ज्यादा व्यवस्था सिस्टम से बोल के ही कुछ लोगों की समझ में आएगी, थोड़ा आराम से बोल के बात समझाओ तो समझ में आएगी। ऐसा है, मेरा कहने का मतलब आपसे यह है, मुद्दा उठाने की जिम्मेदारी जिसकी है वो मुद्दा उठाएगा। इस क्षेत्र की विधायक कौन है?
जिम्मेदारी किसकी बनती है, सरकार किसकी है, क्या है, इस बात से फर्क नहीं पड़ता। भगवानपुर विधानसभा हो या अन्य कोई भी विधानसभा हो, खुद विधायक वहां की सरकार होता है। और आज के समय में
लेकिन लेकिन आरोप ये लगा रहे हैं कि डेढ़ साल आपने पूरा का पूरा सिस्टम कैप्चर रखा।
देखिए किसने किया है, कौन किया है, ये कहने वाला ये तो सब जनता के सामने है, किसने क्या चला। कल भी वही चला रहे थे, आज भी वही चला रहे हैं, और दोबारा अगर कहीं व्यवस्था बनी तो फिर भी उन्हीं के हाथ में है, अपने आप में कुछ नहीं है, जीरो है ये लोग। और निश्चित रूप से मैं कहना चाहता हूं कि व्यवस्था यहां से वहां तक पूरे क्षेत्र में घूम के देख, देखिए आप क्या स्थिति है, पूरी तरह से नकार दिया जनता ने। और जहां तक और सर समाज की बात छोड़िए आप, मुस्लिम समाज कांग्रेस पार्टी का वोटर माना जाता है। आज सिकरोडा से लेकर जितने भी गांव जाकर देखिए आप, एक बस्ती में छोटा सा एक बोर्ड लगा हो विकास के नाम से, कहीं बोर्ड अगर आप दिखाई दे, मैं दावे के साथ कहना चाहता हूं पूरी तरह से फ्लॉप हो गए हैं, कहीं विकास नाम की चीज नहीं है। और आज जनता ने उसी व्यवस्था ने नकार दिया है, जो भाजपा, जो कांग्रेस का वोटर कहा जाता है, आज उसी व्यवस्था ने उनको नकार दिया है।
भगवानपुर में चलिए जनता जनता को अभी बताएंगे अभिषेक कि भगवानपुर में विधायक ने किया क्या, विधायक ने कौन से ऐसे तीन काम किए जो मील का पत्थर है भगवानपुर के लिए।
भगवानपुर के लिए पहले तो मैं बताना चाहता हूँ, बस अड्डा विपक्ष में बैठ के भगवानपुर का जो बस अड्डा है वो विधायक जी ने बनवाया है। यूजलेस क्या क्या यूजलेस, जो हमने कराया यूजलेस, आप कुछ ना कराओ तो सब कुछ। और हम बात करते हैं मंत्री
अच्छा, एक एक बस अड्डा हो गया, आगे।
बस अड्डे के बाद मैं आपको बताता हूँ, जो भगवानपुर में जो टोल है, इसे टोल मुक्त कराने का काम विधायक जी ने हमने किया, जनहित का कार्य है, ये जनता को समर्पित कार्य है।
अच्छा, टोल मुक्त करवाया।
हाँ कराया है, अपने लोगों के लिए कराया, पूरी अस्सी गांव की लिस्ट है वो कराया है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सिकरोडा की अगर बात कर रहे हैं, पूरी विधायक निधि उठाकर देख लीजिए, और मुस्लिम समुदाय की खासकर
नहीं नहीं नहीं, स्वास्थ्य के ना तीस, तीसरा मुद्दा, तीसरा बड़ा मुद्दा।
के लिए जो भगवानपुर ये सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, इसमें दस लाख रुपए का विधायक निधि से जो ऑक्सीजन प्लांट था, जिसको नेताजी जिसको नेताजी अपने बता रहे थे, अपना कार्य अपना कार्य बता रहे थे, वो अरे आप जाकर जब वहां पत्थर लगेगा उस पत्थर को देखना और बताना, जब पत्थर लगा तब बात करेंगे, आपका लग गया तो।
नहीं नहीं, तीसरी उपलब्धि, तीसरी स्वास्थ्य स्वास्थ्य केंद्र, वो रेफर सेंटर तो नहीं है?
तीसरी उपलब्धि बताई तो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, हाँ जी, oxygen oxygen centre, refer centre भी है वो, और वहां पर हमने ऑक्सीजन प्लांट लगवाया है।
Refer centre, रेफर सेंटर।
और उसके बाद अब भी हमारी उसमें एक्सरे मशीन डालने के लिए शिक्षा के क्षेत्र में हमने इतने दिन हो गए मंत्री जी के नाम से जो स्कूल है बना हुआ, उसमें मक्खनपुर के लिए विधायक जी लड़ती आ रही है, सदन से लेकर जमीन पर हर जगह पे उन, उनका मुद्दा उठा।
और शिक्षा के क्षेत्र में क्या किया? शिक्षा के क्षेत्र में, अच्छा, शिक्षा के क्षेत्र में कुछ नहीं हुआ। शिक्षा, मैं मैं सबकी बात सुनूंगा, एक सेकंड, आपसे जानना चाहेंगे, क्या वाकई मुद्दे नहीं है भगवानपुर में?
यहाँ तो मैं देख रहा हूँ कि तमाम जो है विसंगतियां ही हैं। मुद्दा, तीसरा मुद्दा ये तो नहीं बता पाएंगे, लेकिन तीसरा मुद्दा मैं बताता हूँ। तीसरा मुद्दा यहाँ पर जो पुल बना है, ये चीन की दीवार में कह सकता हूँ उसे। अगर ये काश फ्लाईओवर बनता तो जनता को यहाँ इतना फायदा इसका मिलने वाला था, रेडी वाले, ठेली वाले, टेंपो वाले, रिक्शा वाले, और जो जिनके पास छत नहीं है उनको भी छत मिलती है।
अच्छा, क्या ये वाकई पारिवारिक लड़ाई में पूरी की पूरी सीट ये उलझ गई है?
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ऐसा ही है।
ऐसा ही है? क्या है?
यहाँ एक सबसे बड़ी बात थी, हाईवे बन रहा था। अगर हाईवे, जो उन्होंने कही है बात, वो बिल्कुल सही बात कही है। यदि हाईवे पुल बन के बन जाता तो बहुत बेनिफिट था उसका, आवागमन का साधन सही होता और लोगों को असुविधा का सामना न करना पड़ता। वो अब आने वाली जनता मेरे ख्याल से अगले पचास साल तो भुगतेगी उसको।
अच्छा, ये लड़ाई जो है वो प-, मतलब पार्टियों के बीच की है या फिर परिवार के बीच की है भगवानपुर में? आपको क्या लगता
मैं सबसे पहले तो आपसे ही पूछना चाहता हूं कि आपने ये डिबेट ही परिवारवाद में उलझा दी।
है? नहीं, मैंने परिवार वाले नहीं चाहिए। जो भगवानपुर की जनता है वो जो सवाल का जवाब जानना चाह रही थी वो सवाल का जवाब मैं ले रहा था।
मैं ये कहना चाहता हूं कि ये जो डिबेट हो रही है ये भगवानपुर विधानसभा के विकास के मुद्दे पर हो रही है या परिवारवाद के मुद्दे पर हो रही है?
आपको क्या लगता है?
मुझे लगता है परिवारवाद के मुद्दे पर।
अच्छा, तो भगवानपुर में परिवारवाद फैक्टर नहीं है? मैं पूछ लेता हूं, क्या भगवानपुर में परिवारवाद फैक्टर है या नहीं है? परिवारवाद फैक्टर है या नहीं है? अगर है तो वही सवाल मैं पूछ रहा हूं जो सवाल जनता के जहन में है।
मैं कहना चाहता हूं परिवारवाद मुद्दा अलग बात है। परिवार चूंकि परिवार का ही यहाँ एक तरह से सत्ता रही है, लेकिन उस परिवार में जो आज वर्तमान में विधायक ममता राकेश जी हैं, जिनके सुपुत्र अभिषेक राकेश जी अभी देर से पहुंचे हैं, विलंब से पहुंचे हैं, तो अगर विकास के मुद्दों पर बात की जाए,
नहीं तो विकास के मुद्दों पे आपके सामने पूछा ना, आपके सामने मैंने पूछा तीन उपलब्धियां कौन सी है
आपसे बता रहा हूँ, उन्होंने एक सबसे बड़ा मुद्दा बताया कि हमने, बेटा जरा शांत हो जाइए, शांत हो जाइए। उन्होंने कहा कि यहाँ बस अड्डा बनवाया हमने। मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप जरा उसको जाके कवर कीजिएगा कि बस अड्डा जो बना है वो निरर्थक है, आज तक उसमें एक टेम्पू भी नहीं खड़ा हुआ। बराबर
उस बस अड्डे में, उस बस अड्डे में।
बराबर में इंटर कॉलेज है, इंटर कॉलेज की दीवार से लगा हुआ है और सामने चीन की दीवार खड़ी है जो हाईवे बना है। और हाईवे अगर पिलर पे बनता, जो जैसा आम आदमी पार्टी वाले ने कहा है प्रेम सिंह जी ने, तो यहाँ गरीब लोगों को रोजगार मिलता। तो ना तो यहाँ पार्किंग बची है, और वो जो एक करोड़ रुपया यहाँ सरकार का खर्च करा है वो बिल्कुल उस निरर्थक है। वो वहाँ कोई गाड़ी नहीं खड़ी हुई ना उसमें आज तो कोई रोडवेज की बस रुकी है। तो ये पूछना चाहिए विधायक जी से।
अच्छा, रोडवेज की बस ही नहीं रुकी, ये कैसा बस अड्डा हुआ? ये कह रहे हैं कि रोडवेज की कोई बस ही नहीं रुकी, ये कैसा बस अड्डा हुआ?
हमने पूरे शासन में और इनको मंत्री जी को, क्योंकि अब मंत्री जी बैक हमारी पार्टी में आ गए हैं, तो पत्र भी लिखे और सब चीज हुई, मगर ये सरकार किनकी है जो ये बिल्कुल नहीं हो पा रहा है।
अच्छा, ये सरकार की वजह से नहीं हो पाया।
सरकार नहीं चाहती है कि कोई भी कांग्रेस के कांग्रेस के इलाकों में काम हो। काम हम इतने इतने हम इतने टाइम से सिकरोडा की सड़क के प्रस्ताव के लिए हमने कम से कम दस ही बार हम चीफ तक।
मैं, मैं, मैं व्यक्तिगत रूप से आपके पिताजी को भी जानता था, वो अपने काम के विधानसभा के क्षेत्र के लिए लड़ जाते थे। क्या मैं गलत हूं?
वो अपने विधानसभा क्षेत्र के लिए लड़ जाते थे, अपनी जनता के लिए। मैं तो उस पुत्र से बात कर रहा हूं, उनके पुत्र से, और आप कह रहे हैं कि हमारी सुनी नहीं जाती।
मैं आपको बताता हूं कि आप शायद, आपने शायद विधानसभा, आप तो खुद न्यूज एंकर हैं और आपने विधानसभा का सत्र देखा होगा। विधायक जी धरने पर बैठ गए थे और उठने को मना कर दिया था, ठीक है, और जब धरने से उठने को मना कर दिया था इन्हीं के मुख्यमंत्री,
नहीं नहीं, वो बस अड्डे की क्या कहानी, बस अड्डे की
पहले मुझे मेरी पूरी बात रखने दीजिए, बस अड्डे की पूरी कहानी होगी, पहले पूरी बात रखने दीजिए। वहां पर जब धरने पे बैठे, बैठने के बाद इन्हीं के मुख्यमंत्री ने उठाया कि नहीं मैं आपकी बात पूरी करूंगा। है जी, ऐसा तो कुछ है नहीं, आप तो सम्मानित हो।
प्लीज जल्दी से अपनी बात रखिए, अपनी बात रखिए, अपनी बात रखिए।
हम्म,
करिए, आप इनसे बात
मेरा कहना यह है कि विधानसभा के अंदर, विधानसभा के अंदर धरने पर विधायक जी बैठी, पुष्कर सिंह धामी जी स्पेशल उठाकर ले गए Uttarakhand डीआईपीआर के पेज पर बाकायदा पोस्ट डली कि भगवान विपक्षी विधायकों के संबंध में संज्ञान लिया और काम कराने के संबंध में बात हुई। उसके बाद उनका ये बताइए कहाँ मेडिकल कॉलेज है, कुछ भी अगर उस संबंध में कुछ भी हुआ हो तो आप बताइए। सीएम साहब हो, बीजेपी पार्टी हो, तो कहीं किसी तरीके किसी भी तरीके।
नहीं, मैं तो मसला उस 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 रोडवेज की बस का जानना चाह रहा हूं जो आज तक रुकी नहीं यहां पर, वो क्या किस्सा है?
देखिए, अभी मास्टर सत्यपाल जी ने कहा है और हमने पहले बोल दिया था यूजलेस पैसा वो हुआ है। सरकार पे बनाया भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, लेकिन गलत जगह यहाँ पर गलत प्रयास के माध्यम से, प्रेशर के माध्यम से बनाया गया। और आज एक साल हो गया लगभग बस अड्डे को बने हुए, एक टेम्पो वहां खड़ा नहीं हुआ, ये वास्तविकता है। और दूसरी बात, ये कहा जा रहा है कि ये मुद्दा उठाया विधानसभा में, सातवां साल लग रहा है, विधायक बने हुए हैं यहाँ, इससे पहले मुद्दा याद नहीं आया कभी?
तो आज मुद्दा उठाया।
इससे पहले मुद्दा याद नहीं आया, चुनाव का समय है तो मुद्दा डंडी ठा के, तख्ती ठा के खड़े हो गए ड्रामेबाजी के लिए। उससे पहले ना कोई अस्पताल का मुद्दा याद आया, ना कोई तहसील का मुद्दा याद आया। आप उठा के देखिए विधानसभा के जितने भी सिस्टम है, अगर कहीं ममता राकेश जी आपको दिख जाए कि मुद्दा उठा रही है। अब की बार चुनाव के समय यहाँ पर मुद्दा लेके खड़े हो गए और ड्रामेबाजी
क्या ऐसा ही था? क्या ऐसा ही था? क्या ऐसा ही था?
देखिए, अभी बस स्टैंड के ऊपर डिबेट हो रही है।
के लिए मात्र।
मैं ये कह सकता हूँ कि जो बस स्टैंड की बात है वो वाकई ही यूजलेस है। एक मिनट और, यहाँ पर कांग्रेस और बीजेपी दोनों एक ही उस परिवार से हैं, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि भगवानपुर के लोगों से पूछता हूँ, क्या यहाँ मंत्री जी भी रहे हैं आदरणीय मेरे, और मतलब मैडम जो विधायक है वो भी, क्या बस अड्डे पे कोई सुलभ शौचालय या कोई टॉयलेट बना है?
तो कह रहे रोडवेज की बस नहीं रुकी, आप कह रहे सुलभ शौचालय, यहां तो रोडवेज की बस तक नहीं रुकी। बताइए भगवानपुर का मुद्दा क्या आपकी नजर में? खड़े होइए, नाम बताइएगा।
नाम पंजाब सिंह है जी मेरा, माणकपुर से। मैं ये पूछना चाह रहा जी कि इन मुद्दों से अलग भी तो इस विधानसभा में मुद्दे होंगे, जैसे कि यहाँ का किसान और चार चार साल पुराना डेढ़ डेढ़ साल का पेमेंट रुका पड़ा,
जैसे कि डेढ़ साल का पेमेंट,
डेढ़ डेढ़ साल का चार साल पुराना पेमेंट जो इकबालपुर फैक्ट्री पर रुका पड़ा है, उसे कौन दिवाएगा? ना बीजेपी उठावे ना कांग्रेस उठावे, कौन नेता उठावेगा? यहाँ के नेता
ये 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 मसला काफी अहम है कि विधायकों ने किसानों का मुद्दा बकाया, वो कह रहे बकाया नहीं दिलवाया आप लोगों ने किसानों का।
बकाया दिलवाने के लिए इनके जो अब राज्यसभा सांसद हैं, दो साल पहले गन्ना मिल में आए और आश्वासन दे के गए, पूरी की पूरी सरकार के इनके आदमी नुमाइंदे आकर आश्वासन दे के गए कि तुम्हारा सत्रह अट्ठारह का पेमेंट किया जाएगा। उसके आश्वासन के बाद भी हम बकायदा समय समय पर धरना देते।
नहीं नहीं, तो विधायक विधायक ने क्यों नहीं दिलवाया? ये कह रहे हैं कि विधायक ने नहीं दिलवाया बकाया,
कैसी बात करते हैं, ये शासन का पेमेंट, शासन से पेमेंट, विधायक की जिम्मेदारी होती है बात उठाना।
तो विधायक की कोई जिम्मेदारी नहीं होती।
हमारे मुख्यमंत्री हरीश रावत जी और हम लगातार धरने पर बैठ रहे हैं। एक विपक्ष में बैठ के विपक्ष में बैठी सरकार का काम क्या होता है, आप मुझे समझाइए जरा।
अच्छा, वो कह रहे हैं कि भैया हम तो धरने पर बैठ रहे हैं, आप कह रहे हैं कि बकाया नहीं मिल रहा।
धरने पर कोई नहीं बैठे, जो पहले बैठे हुए थे किसान यूनियन के आदमी बैठे हुए थे, उसी में समझौता करके और कोर्ट में पहुंचा दिया था, उसके भी अन्य से पेमेंट और नहीं हो रहा।
अच्छा, तो बीजेपी भी नहीं सुनती, बीजेपी भी नहीं सुनती,
रोड शो किया इसके अगेंस्ट ना कि किसानों को गन्ना भुगतान नहीं हो रहा। रावत जी ने प्रदर्शन किया, हमने पैदल ही मार्च किया वहाँ पुहाना से लेकर के, लेकिन किसानों को हक नहीं मिला अभी तक।
लेकिन किसानों को किसानों का हक नहीं मिला, किसानों को हक नहीं मिला। किसानों का मुद्दा क्यों नहीं उठाया आपने? ये कह रहे हैं कि
ये जो बात कर रहे हैं हमारे सम्मानित साथी रावत जी, यहाँ दो साल मुख्यमंत्री रहे हैं, पावर पूरी हाथ में थी, पेन हाथ में थी, फाइल हाथ में थी, क्यों साइन नहीं किए गए?
तो आप क्यों नहीं हो रहे, आप क्यों नहीं हो रहे?
क्या? अब मैं ये बताना चाहता हूं, जब क्षेत्र में जनप्रतिनिधि, अरे सुन ले भैया, जब क्षेत्र में जनप्रतिनिधि के मुंह में आवाज ना हो, जब क्षेत्र के जनप्रतिनिधि आवाज बुलंद ना कर पाते हो, तो इसी तरह होता है। दूसरे के ऊपर आरोप लगाना कि यहाँ सांसद आए थे, फलाना आए थे, सांसद अपना काम करेगा। तुम यहाँ के विधायक हो, तुम क्या कर रहे हो? तुम अपनी बताओ, तुम क्या कर रहे हो?
नहीं, नहीं, तो फिर जिम्मेदारी किसकी बनती है? ना विधायक की ना सांसद की, ये जिम्मेदारी फिर किसकी बनती है? फिर डबल इंजन का मतलब क्या है? वो किसान तो मर रहा है, वो किसान वो किसान अगर अपने क्षेत्र की आवाज उठा रहा है तो गलत है क्या वो?
क्षेत्र का नेता, वो उनकी बात जायज है, बिल्कुल अपनी जायज बात उठा रहे हैं और हम इनके साथ हैं। और हम पूछे कितनी बार इसका ये प्रयास किया गया, ये मेल अगर चला है तो हमारे प्रयास से चला है। ये हमारे किसान सम्मानित साथी खड़े हैं। अब की बार त्रिवेंद्र रावत जी के सरकार में इस मेल को चलवाने का काम हमारे माध्यम से हुआ।
नहीं नहीं नहीं, मैं इतना ना ना ना, मसला इसलिए गंभीर है कि शासन ये कहता है, कानून ये कहता है कि चौदह दिनों में गन्ने किसान की पेमेंट होनी चाहिए। क्या चौदह दिनों में पेमेंट हो रही है आपकी? क्या चौदह दिनों में पेमेंट हो रही है आपकी?
जी चौदह दिनों में तो चौदह दिनों में छह छह महीने में भी नहीं हो रही।
छह छह महीने में दो दो तीन तीन साल का पेमेंट बाकी है। कौन सी डबल इंजन की सरकार की बात कर रहे हैं?
ये हमारे भाई, हमारे साथी किसान हैं, इनको मैं बताना चाहता हूँ, अभी हमारे जो गन्ना मंत्री हैं स्वामी यतीश्वरानंद जी, उन्होंने 2017 का जो गन्ने का बकाया था 14 करोड़ रुपए अभी किसानों को दिया है। और ये
मतलब चुनाव का सीजन है तो आप बकाया भी देंगे।
सुन लीजिए मेरे, ये 2017 में यहाँ हरीश रावत जी की सरकार थी, वो यहाँ मुख्यमंत्री थे, ये जब का रुका हुआ पैसा है। और हरीश रावत जी खुद गन्ने के भुगतान के लिए आंदोलन कर रहे हैं, सड़क पर उतर रहे हैं। तो मैं पूछना चाहता हूँ रावत जी से भी, कांग्रेस सरकार से भी, कि ये जो पेमेंट रुका था उनकी सरकार में रुका था।
नहीं, मसला गन्ने किसान को क्या मालूम कि वो कांग्रेस में अटका है या वो बीजेपी में अटका है। मैं सिर्फ इतना जानना चाह रहा हूं कि क्या उस एक किसान को उसका पेमेंट मिलना चाहिए या फिर नहीं।
14 करोड़ रुपए अभी हमारी वर्तमान सरकार पुष्कर सिंह
तो वो बकाया किस, कौन से बकाया की बात कर रहे हैं?
बाकी भी दिया जाएगा, 14 करोड़ रुपए अभी दिया है।
चौदह करोड़ रुपए दिया जाएगा। ओके, क्या मुद्दा है भगवानपुर का?
आपने देखा होगा विधानसभा में माननीय विधायक जी ममता राकेश जी ने गन्ने के ऊपर अपना पूरे जोर से अपनी बात रखी और उससे सत्रह अट्ठारह का चौदह करोड़ रुपए मुख्यमंत्री को मजबूर होना पड़ा, चौदह करोड़ रुपए दिए। और इस भाजपा सरकार की जिसके साथ किसान परेशान है। और रही बात विकास की, आप गांव-गांव में जाकर देख लो, ममता राकेश के हर एक जगह बोर्ड लगे हुए, जितना काम यहाँ पर ममता राकेश विधायक जी ने किया और लोगों के दिलों में बसी है ममता राकेश। आने वाली विधायक भी ममता राकेश है, पीछे भी ममता राकेश है।
नहीं तो फिर ये किसान क्या फर्जी किसान है क्या? किसान क्या फर्जी किसान है? फाइनल कमेंट आपका। और क्या दिखाई दे रहा है भगवानपुर की तस्वीर आप?
देखिए मेरी बात सुनिए, किसान की पीड़ा बिल्कुल सही है, किसान के गन्ने का भुगतान नहीं हुआ, लेकिन ये भी सच है ये गन्ने का जो भुगतान रुका हुआ था वो रावत जी के समय का रुका हुआ था। बीजेपी सरकार पर दबाव बना है, बीजेपी सरकार गन्ने का भुगतान दे रही है, लेकिन पूरा भुगतान वो भी नहीं दे पाई है।
तो यानी कुल मिला के भगवानपुर की लड़ाई देवर भाभी के बीच की है।
वो तो चली रही है, तो सभी देख रहे हैं।
चलिए, ये, ये मसला जो है सीधे तौर पर कहानी जो है वो भगवानपुर की थी और भगवानपुर में सीधे तौर पर लड़ाई जो है ये कहा जा रहा है कि देवर और भाभी के बीच की है। मसला पार्टी का नहीं है, मसला सीधे तौर पर राजनीतिक परिवार से जुड़ा है। तो इस बार क्या वाकई में भगवानपुर में कुछ नया होगा या फिर एक बार फिर से इतिहास अपने आप को दोहराएगा? आम आदमी पार्टी भी लगा रही है पूरा जोर, लेकिन क्या होगी वो बी पार्टी किसकी? सवाल यही। और इसी सवाल के साथ छोड़ जाते हैं, अगली बार होगी एक नई विधानसभा सीट पर मुलाकात। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।